लगातार हो रही बारिश से शहर में होने वाले जल जमाओं से निपटने के लिए नगर निगम की टूम पूरी तरह से मुस्तैद है इस समद में नगर आयुक्त अंजनी कुमार सिंग ने बताया कि जल जमाओ की समस्या से निपटने के लिए लगातार पूरे महानगर का निर्चड किया जा रहा है उन्हें कहा कि सभी पंपिंग इस्टेशन के करमचारियों को निर्देशित किया गया है कि लगातार पंपिंग इस्टेशन पर लगी मशीनों को चालू रखें जिसे शहर में जल जमाओ की इस्तिती खुदपन ना हो सके इस समद में गोरगपूर नियुव से बात करते हुए नगरायुक्त अन्जनी कुमार सिंग ने बताया जल जमाओ सुन पटने के लिए लगातार हमारे योगे ओफिसर्स की टीम रमण कर रही है जहां होशकता है वहां पंप लगाए जा रहे हैं पूरे शहर में आप जानते हैं कि 11 रेगुलेटर्स हैं हर रेगुलेटर पे कहीं दो कहीं तीन कहीं बारा बारा पंप्स लगे हुए हैं उनके अलावा हमारे पास मुबाइल पंप्स हैं जहां होशकता होती है वहां पंप जाता है और पानी को पंप आउड करके न्यूनतम संभव समय में यहां के निवासियों को रहत पीछा जाती है जैसे ही बारिष होती है यह जरूर है इटेज बारिष होने पर शेर में कहीं-कहीं पानी लग जाता है लेकिन हमारी कोशिस होती है कि यह ऐसे वाटर लॉगिंग एरिया से जो एकत्त पानी है नून तम संभाव समय में उसको हम वहां से घटा सकें ताकि हमारे संभानिक नगरवाश्यों को किसी परकार की कोई असुरिधा का सामना नहीं करना पड़े सर अब ये आपके दोरा निरिक्षण किया गया था इस दोरा कुछ कमिया पाई ये कि तो उस समझ में गया था is तीन चलना है मैंने का पर अधिकारी चेतर में गूम रहे हैं और सिसले भी आउष्यक है कि जब याथिकारी करता है तो तो वहां पर अगर कोई कमी रकी है तो उसको दूर करने का निट्धेश देता है इसीके द्रिष्डगत मैने स म्हांनी मेर सहाब और हुने वहां पर जो भी छोटों दी कम्या पाई गई उसको दूर करने का निर्देश दिया वो दूर भी हो गई है यह फ़री तोर पर इस पकार की कम्या थी जैसे जितना पंप चलने चाहिए उतने पंप नहीं चलाए जा रहे थे ऐसी शिकायत थी जब कि वहां कि दो लोग चला रहे थे उनका ही मानना था कि साथ कि इतने ही पंप चलाने पर पानी निकल जाएगा अला कि यह इनेडयरेश दिर्जेवगा है कि ज्यादा ज्यादा पंप चलाए जया जाए ताकि इन तबस्व में पानी बाहा निकला जासे